श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको पुत्र धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे उपाय बताऊंगा। इन उपायों को करने से पुत्र की प्राप्ति होगी, धन की प्राप्ति होगी, नौकरी लगेगी, प्रमोशन होगा, विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा, हर मनोकामना पूर्ति होगी। यानी हर मनोकामना के लिए आप ये उपाय जरूर करें। और जिनके भी पुत्र की कामना है, पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आप गणेश चतुर्थी को ये उपाय जरूर करें। महीने में दो चतुर्थी आती है, एक शुक्ल पक्ष की और एक कृष्ण पक्ष की। इनमें से जो कृष्ण पक्ष की गणेश चतुर्थी होती है उसे sankashti chaturthi कहते हैं, यानी सभी संकटों का नाश करने वाली और मनोकामना पूरी करने वाली। यह जो उपाय मैं बता रहा हूं आपको, प्रत्येक चतुर्थी पर यह उपाय कर सकते हैं और इन उपायों को करने से भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त होगी और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। श्री गणेशाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए और आप ये उपाय जरूर करें। किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आ रही है, संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए। बांझपन दूर होगा, संतान की प्राप्ति होगी, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम दूर होगी और भगवान गणेश जी की वजह से, भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से विद्यार्थियों का एजुकेशन क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा, जिनको नौकरी की तलाश है उनका कैरियर बहुत अच्छा रहेगा, हर प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होंगी। तो अब मैं आपको उपाय बताऊंगा और यह उपाय आपको प्रत्येक गणेश चतुर्थी को करने चाहिए। भगवान श्री गणेश की कृपा से रुके हुए कार्य पूरे होंगे, कर्ज दूर होगा, हर मनोकामना पूरी। सबसे पहले आप ध्यान रखें कि गणेश चतुर्थी वाले दिन, गणेश चतुर्थी वाले दिन मीठा पान, एक मीठा पान ले लें, एक थाली सजा लें जैसे आपको स्क्रीन में दिख रही है। इसमें गुलाल के, गुलाब के फूल और आपके आम के पत्ते, रोली, मोदक, मीठा पान, थोड़ी सी दही, गाय का घी, चंदन, रोली, ये सभी सामान आप एक थाली में सजा करके रखें। बेलपत्र के पत्ते, ये सारा सामान ले लें और भगवान गणेश जी के सामने आप बैठ जाएं। सबसे पहले हाथ में जल लेकर के गणेश जी के सामने संकल्प करें। सभी सामान लेकर गणेश जी के सामने बैठे, हाथ में जल लेकर के संकल्प करें और भगवान गणेश जी के सामने सबसे पहले सर्वप्रथम दीपक जला दें देसी घी का, श्री गणेशाय नमः बोलते हुए। उसके बाद में भगवान गणेश जी को आपको पुष्प अर्पण करने हैं। पुष्प अर्पण करने के बाद में आप भगवान गणेश जी को हरी दुर्वा अर्पण करें, हरी दुर्वा भी साथ में लें और ओम भालचंद्राय नमः, ओम भालचंद्राय नमः कहकर के हरी दुर्वा अर्पण करें। उसके बाद में भगवान गणेश जी को मीठा पान अर्पण करें और मीठा पान अर्पण करते समय ओम एक दंताय नमः बोले उच्चारण करें। फिर आपको जब आप दीपक जला रहे हो तो थोड़े से चावल दीपक के नीचे जरूर रख दें और थोड़े से चावल दीपक के अंदर डाल दें। उसके बाद में जब हरी घास आप अर्पण कर देंगे, मीठा पान अर्पण कर देंगे, गणेश जी के मंत्रों का उच्चारण करते रहें और एक लोटा तांबे का जरूर रखें जिसमें जल भर के रखें। और उसके बाद में भगवान को मोदक अर्पण करें। मीठा पान जब आप चढ़ाएंगे तो उसमें 2 लौंग लगा दें और थोड़ा सा दही भगवान जी के सामने अर्पण करें। बेलपत्र पर श्री गणेशाय नमः लिख करके और भगवान गणेश जी के सामने रख दें और एक नारियल पर मूली लपेट करके भगवान गणेश जी के सामने रख दें। यह सारा सामान आप रख दें। उसके बाद में आप एक सफेद कागज लें और उस पर चंदन से अपनी मनोकामना लिखें, जो भी मनोकामना है उसे फोल्ड करके भगवान गणेश जी के सामने रख दें। अब आपको भगवान गणेश जी के मंत्रों का जाप करना है। ओम गंगणपते नमः, इस मंत्र का जाप करें। श्री गणेशाय नमः, इस मंत्र का जाप करें। या पार्वती प्रिय नंदनाय स्वाहा, इस मंत्र का जाप करें। जो भी आपको मंत्र अच्छा लगे उस मंत्र का आपको जाप करना है। एक माला जाप करना है। एक माला, 3 माला, 5 माला, 7 माला, जितना भी आपके बस की हो उतना जाप जरूर करें। जब आप ये जाप कर लें उसके बाद में आप ध्यान रखें, भगवान को भोग लगाएं। हाथ जोड़कर के भगवान से प्रार्थना करें कि जो नैवेद्य आपने भगवान के सामने अर्पण किए हैं वो उसको भगवान स्वीकार करें। उसके बाद में आप प्रसाद लें, जो आपने सामान चढ़ाया है उसमें से आप प्रसाद लें। थोड़ी सी हरी घास ले लें, हरी घास और 11 रुपये अपने घर में गुल्लक में कहीं भी रखें, इससे घर में बरकत होती है। और जो आपने मोदक चढ़ाए हैं उसमें से प्रसाद ले लें। नारियल का प्रसाद आप ग्रहण करें। और एक चीज का ध्यान रखें, जब आप ये उपाय कर रहे हो तो 2 फल भी भगवान के सामने आपको चढ़ाने हैं और उन 2 फलों को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। और जो आपने मीठा पान भगवान के सामने चढ़ाया है, अगर आप चाहें तो वो भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो कुछ ही दिनों में, ना कुछ दिनों में आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। कर्ज दूर होगा, संतान की प्राप्ति होगी, धन की प्राप्ति होगी और प्रत्येक मनोकामनाएं आपकी पूरी हो जाएंगी। प्रत्येक गणेश चतुर्थी को यह उपाय आप करेंगे तो।
गणेश चतुर्थी को जब आप ये उपाय कर लेंगे उसके बाद में आपको गौशाला भी जाना है और गौ माता को आपको मीठा खिलाना है। इस बात का ध्यान रखें कि गौ माता को आप मीठा जरूर खिला करके आए। जब आप गौ माता को मीठा खिला दें, गणेश जी का उपाय कर लिया आपने, गौ माता का कर लिया, तो आपको पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना है। ध्यान रखें, आपको पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना है और एक धागा लेना है। 7 बार पीपल वृक्ष से वह धागा लपेट देना है और दीपक आप पहले ही जला देंगे। उसके बाद में आप 3 लोटा जल का भर करके पीपल वृक्ष पर चढ़ाएंगे और यह सब चढ़ाते समय आप पितृ देवताओं का ध्यान करेंगे। ओम पितृदेवताभ्यो नमः, ओम पितृदेवताभ्यो नमः। यह आपको प्रति गणेश चतुर्थी करना है। भगवान गणेश जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और साथ में होगा पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त। गौ माता की पूजा से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। तो ये उपाय आपको करने हैं। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो कुछ ही दिनों में, थोड़े ही दिनों में आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। भगवान गणेश जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और प्रत्येक मनोकामना आपकी पूरी हो जाएगी। जो आप सफेद कागज भगवान के सामने रखेंगे उसमें आपको अपनी मनोकामना बोलनी है, जिस कामना से आप उपाय करेंगे। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। और इस दिन आप तामसिक आहार बिल्कुल ना करें, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो ये उपाय बहुत ही चमत्कारी हैं। आप वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर आपको प्रत्येक जानकारी की वीडियो प्राप्त होती रहेंगी। श्री गणेशाय।